JJ Hospital में पिछले 11 दिनों से डर्मेटोलॉजी डिपार्टमेंट के 21 रेसिडेंट डॉक्टर्स सामूहिक अवकाश में हैं, मास लीव पर हैं। इस बीच उनकी जो मांग है कि डॉक्टर महेंद्र कुरा जो कि हेड ऑफ डिपार्टमेंट है इस डर्मेटोलॉजी डिपार्टमेंट के, कि उन्हें आ, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए क्योंकि उनका जो व्यवहार है काफ़ी गलत है। इस वजह से मानसिक प्रताड़ना से गुजरते हैं सभी डॉक्टर्स। इनकी मांग पर कोई भी फिलहाल अब तक सख्त कदम उठाया नहीं गया है उनके खिलाफ, जिस वजह से अब जेजे अस्पताल के Maharashtra association of resident doctors 800 से 900 डॉक्टर्स जेजे अस्पताल के सभी आज हड़ताल पे आ, आ, इनके साथ शामिल हो चुके हैं। इनके साथ वो आ, काम नहीं कर रहे हैं और ओपीडी ज़्यादातर इस पे आ, असर पड़ा है। तो इस बीच मेरे साथ फिलहाल जेजे अस्पताल की जो डीन है पल्लवी सापले मैम, क्या कहना चाहेंगे मैम, जिस तरीके से ये आ, पहले उनकी मांग थी कि उनके खिलाफ कुछ कार्रवाई हो, लेकिन कार्रवाई अब तक हुई नहीं है, तो अब सारे जो जेजे अस्पताल के डॉक्टर्स हैं उनके साथ आ गए हैं 800 से 900, कितना असर पड़ रहा है अस्पताल में?
ये आज सुबह ही शुरू हुआ है और मॉर्निंग के आवर्स में हमारी ओपीडी रहती है और ऑपरेशंस रहते हैं, रूटीन ऑपरेशंस। तो ओपीडी जो है वो टीचिंग डॉक्टर जिनको हम फैकल्टी कहते हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर्स, एसोसिएट प्रोफेसर्स और जो मेडिकल ऑफिसर्स इन सर्विस है वो लोग संभाल रहे हैं। आ, कल मेरी रेसिडेंट से बात हुई तो फाइनली वो सारे डॉक्टर्स हैं, उनको मालूम है कि अपनी ड्यूटी सर्विस रहती है, तो उन्होंने ये अश्योर किया है कि कम से कम आज के दिन तो वो जो इमरजेंसी सर्विसेज है, आईसीयू सर्विसेज है, वो अफेक्ट नहीं होने देंगे, वहाँ वो अपना कंट्रीब्यूशन रखेंगे। तो फिलहाल operative services, ICU services residents की मदद से और फैकल्टी की मदद से चल रही है। ओपीडी में ज़्यादातर हमारे जो फैकल्टी है वही चला रहे हैं, लेकिन ओपीडी नंबर नॉर्मली भी हमारे जो रहते हैं दो से ढाई हज़ार करीबन वही नंबर्स अभी भी है ओपीडी में।
जी, यानी कि फिर उसमें दिक्कत नहीं होती रहेगी, ज़्यादा समय लगता होगा मरीजों को उनका इलाज करने में या फिर लाइन बड़ी हो गई रहेगी?
इमरजेंसी में बिल्कुल अफेक्ट नहीं होता, लेकिन जिस ओपीडी में रोज के दस डॉक्टर्स बैठे हैं, आज वहाँ पांच डॉक्टर्स बैठेंगे तो थोड़ा रूटीन पेशेंट्स को वक्त ज़्यादा लग सकता है, लेकिन कोई क्रिटिकल पेशेंट अफेक्ट नहीं हो इसकी खबरदारी हमारे सारे डॉक्टर्स, हमारे मेडिकल ऑफिसर्स, हम सब वही ले रहे हैं कि कोई इमरजेंसी या कोई पेशेंट केयर के बगैर ना चला जाए, वो ध्यान रख रहे हैं।
लेकिन ये मैम एक दिन की बात नहीं है, क्योंकि अब जिस तरीके से और भी कई सारे जो डॉक्टर्स हैं सब शामिल हो रहे हैं और काफ़ी दिनों की बात कही जा रही है, जब तक डॉक्टर महेंद्र कुरा के खिलाफ जो है कार्रवाई नहीं होती है या फिर उन्हें निकाला नहीं जाता है, ऐसी मांग है, तो फिर ये हर रोज़ का ऐसा पैटर्न हो जाएगा तो मरीजों को दिक्कत होगी, आपको लगता है?
हम चाहते हैं कि ये मैटर जल्दी रिजॉल्व हो जाए। इस मामले में की इंक्वायरी कमिश्नर ऑफिस लेवल से हुई है और वो रिपोर्ट उन्होंने गवर्नमेंट को सबमिट की है और उसके इस रिपोर्ट के मुताबिक इस मंगलवार को मिनिस्टर श्री हसन मुशरिफ सर ने हमारे साथ और रेसिडेंट्स के साथ मीटिंग ली है और उन्हें एक्शन प्रॉमिस की है। इसीलिए हम स्टूडेंट्स को भी कह रहे हैं कि एक्शन मिनिस्टर ने प्रॉमिस की है, रिपोर्ट के बेसिस पे वो लेने वाले हैं, आप थोड़ा रुक जाइए। बट रेसिडेंट्स ने ये डिसीजन लिया है, बट हम यही विश कर रहे हैं कि एक्शन अगर जल्दी हो जाए, अगर आज भी वो रिपोर्ट पे कोई हमें एक्शन हो जाएगी तो हम रेसिडेंट्स को कह सकते हैं कि आप स्ट्राइक पीछे ले लें। तो हम यही कोशिश कर रहे हैं कि स्ट्राइक ज़्यादा ना चले।
जी, रही बात मैम, ये जो आरोप लगाए जा रहे हैं डॉक्टर महेंद्र कुरा पे, क्या आपने खुद से अपने एंगल से जांच की, क्योंकि आपके ही अस्पताल में वो काम करते हैं और इतने सालों से हैं, तो क्या लगता है क्या रिपोर्ट में आया कि क्या सच में जो बच्चे हैं वो उनके बिहेवियर से परेशान हैं?
ऐसे हुआ कि ये रिपोर्ट, ये जो कंप्लेंट है वो टेंथ दिसंबर को आई और इलेवन दिसंबर को ही हायर ऑफिस ने डिसीजन लिया कि उनकी लेवल की कमेटी आके पूरी इंक्वायरी करेगी। फिफ्टीन दिसंबर को वो कमेटी आई, उन्होंने फिफ्टींथ, एटीन्थ और नाइनटीन्थ को इंक्वायरी करी और रिपोर्ट सबमिट करी। तो जब हायर ऑफिस की इंक्वायरी होती है तो we just wait and watch for their report.
जैसे कि आप देख सकते हैं कि फिलहाल जेजे अस्पताल के जो ज़्यादातर डॉक्टर्स हैं वो ओपीडी में अटेंड नहीं कर रहे हैं। आमतौर पे 10 अगर डॉक्टर्स होते हैं तो केवल 5 हैं, लेकिन कोशिश की जा रही है कि जो क्रिटिकल मरीज हैं उन पर ज़्यादातर असर ना पड़े और उनका जल्द से जल्द इलाज हो और उनका ख्याल रखा जाए। कैमरा पर्सन अनूप रस्तोगी के साथ मैं लता शर्मा, ABP news Mumbai.